Hello dear student, welcome back to your channel Dangi Academy. इस एकेडमी पर सभी कंपटीशन एग्जाम की प्रिपरेशन करवाई जाती है। साथ ही स्टूडेंट की डिमांड पर क्लास नाइन की chemistry भी इस पर स्टार्ट की गई है। सेकेंड चैप्टर का फर्स्ट वीडियो पहले ही इस पर अपलोड किया जा चुका है। यदि आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर पहले उस वीडियो को देख लीजिए। आज के इस वीडियो में हम आगे के टॉपिक को कवर करेंगे, देखेंगे कि मेटल क्या होती है, non metals क्या होती है, metalloids क्या होती है और इन सब की प्रॉपर्टीज़ को, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ को एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो आए तो आपके पास उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। metals से तो हम सभी परिचित हैं कि मेटल क्या होता है। We are very well known about metals. Metals क्या होंगे, इनकी प्रॉपर्टी भी हम देख लेते हैं, इनकी डेफिनेशंस भी हम देख लेते हैं। So on the basis of their properties, जो एलिमेंट्स हैं पहले हमने उनकी प्रॉपर्टीज़ को ऑब्जर्व किया कि कोई हार्ड है, बॉयल करने पर कैसा दिख रहा है, कलर इसका कैसा है, जब इसको हैमर के हाथ से बीट किया जा रहा है या स्ट्रेच किया जा रहा है तो इसकी प्रॉपर्टी किस टाइप की है। So on the basis of their properties all the elements can be divided into three groups, metals, non metals and metalloids. तीन हो गई हैं, आप एक एक को हम डिस्कस कर लेते हैं। Metals, metal is an element that is malleable, ductile and conduct electricity. ये आप प्रॉपर्टी पढ़ चुके हैं कि मेलिएबल एंड डक्टिलिटी क्या होती है, ठीक है। अभी हम इसको और डिटेल में देख लेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स हैं मेटल के, iron, copper, aluminium, zinc, silver, gold, platinum, chromium, sodium, potassium, magnesium, nickel, cobalt, tin, lead, cadmium, mercury, antimony, tungsten, manganese, uranium. ये सभी क्या हैं, metals हैं और ये सभी सॉलिड फॉर्म में हमें मिलती हैं। ओनली सिर्फ एक एक्सेप्शन है आपकी, जो मर्क्यूरी metals होती है वो आपको रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में मिलती है। Properties of metal, properties of metal देख लेते हैं। इससे पहले मैं आपको डेफिनेशन बता देती हूँ। एग्जाम में जब भी आपको आए कि व्हाट इज़ मेटल या डिफाइन मेटल विथ एग्जाम्पल, तो आपको क्या लिखना है, तो हमेशा ध्यान रखिए कि जो मेटल होती हैं वो क्या करती है, अपने इलेक्ट्रॉन को लूज कर देती है। जैसे अभी हमने पढ़ा सोडियम इज अ मेटल, तो metal always lose their electron and get negative positive charge. Positive charge आएगा जब भी कोई अपने इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा या डोनेट करेगा तो उसके ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा या जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा है या डोनेट कर रहा है कोई भी मेटल, उतने ही चार्ज उसके ऊपर आ जाएंगे। जैसे सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन लॉस करा या डोनेट करा क्लोरीन को, तो इसके ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। तो ये हो जाएगी आपके मेटल की डेफिनेशन। अब प्रॉपर्टीज़ देखते हैं हम क्या क्या होती है प्रॉपर्टीज़। Metals are malleable. तो मेलियाबल क्या होती है, यानी कि किसी भी हैमर की हेल्प से जब इसको बीट किया जाएगा तो ये बिना ब्रेक हुए क्या हो जाएगी, आपकी पतली सी शीट में कन्वर्ट हो जाएगी। जैसे टीन शीट हो गई, एल्यूमिनियम शीट हो जाएगी, सिल्वर शीट, गोल्ड फॉइल, ये सभी हम देख चुके हैं। एल्यूमिनियम को पैकेजिंग ऑफ फूड के लिए यूज़ किया जाता है, मेडिसिन के कवर बनाने के लिए, बिस्किट, चॉकलेट, सिगरेट, इन सब के कवर बनाने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। जो मिल्क बॉटल का कैप होता है वो भी एल्यूमिनियम की फॉइल से बना हुआ होता है। इसके अलावा आजकल बॉटल का फॉर्मेशन किया जा रहा है, बहुत सारी कुकिंग यूटेंसिल्स बनाई जाती हैं। कॉपर जो होता है वो बहुत हाईली मेलिएबल होता है, that's why copper sheet are used to make utensil and other container. बहुत सारे कंटेनर बनाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है क्योंकि ये बहुत हाईली मेलिएबल है, पतली से पतली शीट के अंदर भी इसको कन्वर्ट किया जा सकता है। तो जो मेलिएबिलिटी हो गई वो क्या हो गई, एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स होता है किसी भी मेटल का। सेकेंड प्रॉपर्टी देखते हैं, metals are ductile in nature. तो डक्टाइल मीन्स क्या हो रहा है, स्ट्रेच करना किसी भी चीज़ को। जैसे हमने अभी देखा था रबर बैंड है आपका, कोई भी रबर है उसको आप स्ट्रेच करेंगे तो वो लॉन्ग फॉर्म में हो जाएगा या उसकी जो लेंथ है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो सेम वैसे यहाँ क्या हो रहा है कि किसी भी मेटल को स्ट्रेच किया जा रहा है, ड्रॉन किया जा रहा है, तो उसमें से वो वायर का फॉर्मेशन कर रही है। आपने कॉपर वायर देखे होंगे, इलेक्ट्रिसिटी के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा गोल्ड, सिल्वर, ये सभी भी क्या होती हैं, ये सारी metals भी डक्टाइल इन नेचर होती हैं। 100 ग्राम या 100 milligram of highly ductile metal like silver can be drawn into thin wire about 200 metre long and gold 1 gram gold को 2 किलोमीटर तक स्ट्रेच किया जा सकता है। सेम वैसे ही आपकी एल्यूमिनियम मेटल हो गई, वो भी बहुत डक्टाइल होती है, उसके भी वायर्स बनाए जाते हैं, इलेक्ट्रिकल वायरिंग में इसका यूज़ किया जाता है। कॉपर वायर्स हो जाएंगे, कॉपर्स में भी डक्टिलिटी की प्रॉपर्टी प्रेजेंट होती है, उसको भी यूज़ किया जाता है आपका वायर्स बनाने में। तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी हो जाएगी। तो इनको अलग-अलग शेप भी दिया जा सकता है अलग-अलग चीज़ों के लिए कि किस टाइप के वायर का आपको फॉर्मेशन करना है। Metals are good conductor of heat and electricity. दोनों चीज़ों की ही ये गुड कंडक्टर होती है metals, हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी की। यहाँ पर आपने अभी दो प्रॉपर्टीज देखी थी metals की, मेलिएबिलिटी एंड डक्टिलिटी। तो यहाँ पर कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं मेटल के, सारी metals मेलिएबल नहीं होती है। जैसे कि आपकी सोडियम मेटल हो गई, पोटेशियम मेटल हो गई, तो ये metals ब्रेक हो जाती है, ये एक्सेप्शन है। सेम वैसे डक्टाइल में भी यही हो जाएंगे आपके सोडियम एंड पोटेशियम। इससे related metals and non metals का आपको वीडियो Dangi Academy की प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जहां पर आपको एक एक metals की प्रॉपर्टीज़ विथ एक्सेप्शन दोनों की ही बताई गई है डिफरेंस के साथ में। साथ ही non metals क्या होते हैं ये भी आपको बताया गया है कि एग्जाम में यदि आपको डिफरेंस बिटवीन आता है metals and non metals तो वहाँ पर भी आप इजीली इनको लिख सकते हैं। तो एक बार आप Dangi Academy की प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर भी एग्जाम एक्सेप्शन हो जाएंगे आपके डक्टिलिटी के अंदर भी, sodium metal and potassium metals. Good conductor of heat and electricity, तो यहाँ पर क्या होगा, जो भी metals होती हैं जैसे सिल्वर मेटल हो गई तो ये बेस्ट कंडक्टर है आपकी हीट का। It is the highest thermal conductivity, सबसे ज़्यादा कंडक्ट करती है सिल्वर मेटल हीट को। कॉपर और एल्यूमिनियम मेटल ये भी गुड कंडक्टर है हीट की। दोनों चीज़ें हमें ध्यान रखना है। बहुत सारी यूटेंसिल आपने देखा होगा कॉपर और एल्यूमिनियम की बनाई जाती है क्योंकि ये अच्छी कंडक्टर है हीट की। उसके अलावा ही बॉयलर्स बनाए जाते हैं, कुकिंग बॉयलर्स। एल्यूमिनियम मेटल हो गई, ये भी बहुत अच्छी हीट की कंडक्टर होती है। सबसे जो पोरस कंडक्टर है हीट की वो होती है आपकी लेड। लेड मेटल सबसे कम हीट को कंडक्ट करती है, सबसे कम। Mercury metal also poor conductor of heat. तो ये एक्सेप्शन हो जाएंगे कि दोनों metal lead and mercury poor conductor of heat, सिर्फ हीट हमें ध्यान रखना है। अब देखते हैं हम इलेक्ट्रिसिटी। तो metals क्या होती हैं, अभी हमने देखा वायर बनाने के फॉर्म में, इलेक्ट्रिकल वायर बनाने के फॉर्म में इनका यूज़ किया जा रहा है, तो they are good conductor of electricity, इसीलिए इनका यूज़ किया जा रहा है। सिल्वर मेटल बेस्ट कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी की। कॉपर मेटल सिल्वर के बाद में नेक्स्ट बेस्ट कंडक्टर हो जाएगी इलेक्ट्रिसिटी की। सेम वैसे ही गोल्ड हो गया, एल्यूमिनियम एंड टंगस्टन। तो इलेक्ट्रिक वायर्स बनाने में कॉपर और एल्यूमिनियम का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अभी हमने देखा कि सिल्वर बेस्ट कंडक्टर है, तो आपकी सारी वायरिंग यदि सिल्वर मेटल से कर दी जाएगी तो कभी भी थीफ आएगा तो सबसे पहले क्या आएगा, वायरिंग को ही चुरा के ले जाएगा। इसलिए सिल्वर की जगह हम किसका यूज़ कर रहे हैं, कॉपर का यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि सिल्वर की कॉस्ट ज़्यादा होती है। इसमें भी क्या हो रहा है कि जो आपकी मर्क्यूरी मेटल है वो ज़्यादा रेजिस्टेंस को, greater resistance to flow of current, यानी कि ये एक्सेप्शन हो जाएगा यहाँ पर कि it is a bad conductor of electricity. Metals are lustrous and can be polished. Lustrous means होता है शाइनी प्रॉपर्टी, जैसे गोल्ड, सिल्वर, कॉपर, ये सभी क्या होती है, शाइनी मेटल, यानी कि इनकी जो आउटर सरफेस होती है उनमें चमक होती है, एक शाइनी प्रॉपर्टी होती है, उसी को कहा जाता है मेटालिक लस्चर। जो शाइनी प्रॉपर्टी होती है उसी को हम कहते हैं लस्चर। इनका अपीयरेंस कैसा होगा, क्योंकि शाइनी प्रॉपर्टी है इसीलिए इनको हम यूज़ करेंगे ज्वेलरी बनाने के लिए या डेकोरेशन के लिए। गोल्ड, सिल्वर, इनसे ज्वेलरी बनाई जाती है क्योंकि ये ब्राइट होती हैं और शाइनी होती है। इनकी जो आउटर सरफेस होती है वो लाइट को रिफ्लेक्ट करती है, अच्छा रिफ्लेक्टर होती हैं ये metals. Silver metal is an excellent reflector of light. आपने देखा होगा जब भी कोई आप ज्वेलरी लेकर आते हैं सिल्वर की, तो जो न्यू ज्वेलरी होती है उसमें बहुत ज़्यादा शाइनी अपीयरेंस आपको दिखाई देगा।
Metals are generally hard except sodium potassium which are soft metal. तो ये एक्सेप्शन हो जाएंगे, बाकी अदर जो भी metals होती हैं वो जनरली हार्ड होती है और उनको आप किसी भी नाइफ़ की हेल्प से कट नहीं कर सकते। इसीलिए जितने भी यूटेंसिल्स हैं या कोई भी आप बॉयलर्स वगैरह या किसी भी मशीनरी पार्ट्स का फॉर्मेशन कर रहे हैं तो metals की हेल्प से कर रहे हैं। सोडियम पोटेशियम metals बहुत सॉफ्ट होती है, so we can cut easily with the help of knife. Next property है आपकी metals are usually strong, यानी they have high tensile strength, थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग होती हैं वो। तो इसका मतलब क्या है कि वो जब उनके अंदर हम किसी भी वेट को रखते हैं तो बिना टूटे ही वो उसको होल्ड कर लेती है। जैसे कि आयरन मेटल हो गई, जब इस या स्टील इससे बनाया जा रहा है तो वो बहुत स्ट्रॉन्ग होगा। आपने उसके अंदर कुछ भी और चीज़ें रखी, या आपने देखा होगा रेलवे ब्रिज बनाया जा रहा है या किसी भी सड़क पे पुल का फॉर्मेशन हो रहा है, ब्रिज, बिल्डिंग, रेलवे लाइंस, बड़ी बड़ी मशीन के पार्ट्स बनाए जा रहे हैं, व्हीकल्स बनाए जा रहे हैं, चेन्स बनाई जा रही हैं, तो ये सब बनाई जाती है मेटल की हेल्प से। तो क्या हो रहा है कि जो भी metals हैं वो स्ट्रांग होती हैं और उनकी जो टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो भी ज़्यादा होती है, इसीलिए यानी कि वो वेट को होल्ड कर सकती है, ब्रेक नहीं होती है, इसीलिए इनका यूज़ किया जाता है। अगली प्रॉपर्टी है metals are solid at room temperature. तो हमने घर में हमारे सभी ने यूटेंसिल्स, बर्तन देखे होंगे, वो सभी सॉलिड प्रॉपर्टी में ही होते हैं। तो जितनी भी metals होती हैं सिर्फ मरकरी को छोड़ के, because mercury metal is liquid at room temperature, बाकी अदर जो भी metals होगी like iron, copper, aluminium, silver and gold, ये सभी क्या होती है कि रूम टेम्परेचर पे सॉलिड होती है। सिर्फ मरकरी ही एक ऐसी लिक्विड है जो आपको रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में मिलेगी। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है metals की, metals generally have high melting point and boiling point. High melting and boiling point का मीन्स है कि यदि आपने कोई भी मेटल से उसे हमने मेल्ट करना है या पिघलाना है तो हमें बहुत ज़्यादा हीट उसको प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जस्ट वो जिस टेम्परेचर पे वो पिघलना या मेल्ट होना स्टार्ट होगी उसे हम कहते हैं मेल्टिंग पॉइंट। और मेल्ट होने के बाद जब पूरी जो भी metals का आपने जितना भी पार्ट लिया है वो होल मेटल आपकी मेल्ट हो जाए, लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए और उसके बाद वो बॉयल होना स्टार्ट हो जाए जस्ट जिस टेम्परेचर पे, उसे कहा जाता है बॉइलिंग पॉइंट। तो जो metals होती है वो जनरली सॉलिड होती है, इसीलिए उनके मेल्टिंग पॉइंट और जब वो वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट होने लगे जिस टेम्परेचर पे वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। For example iron is a metal having a high melting point of 1535 degree Celsius. इतना हाई टेम्परेचर रिक्वायर्ड होता है इसको मेल्ट करने के लिए। तो जो सॉलिड आयरन है जब वो लिक्विड में कन्वर्ट होगा तो उसको बहुत ज़्यादा हमें मोल्ट या मेल्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होगी। सेम वैसे ही जो कॉपर मेटल है उसके लिए भी हमें चाहिए 1083 डिग्री सेल्सियस। हावेवर कुछ एक्सेप्शंस होते हैं कि जैसे सोडियम और पोटेशियम metals होती हैं, ये सॉफ्ट होती है and easily can be cut with the help of knife knife. That's why जो ये जो metals हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट 100 डिग्री से भी बिलो होता है, यानी वाटर से भी इनका बिलो होगा, ये ईजिली मेल्ट हो जाएंगी 100 डिग्री सेल्सियस पर। और फिर कुछ ही ज़्यादा थोड़ा सा और टेम्परेचर इनको प्रोवाइड किया जाएगा तो ये बॉयल होना स्टार्ट हो जाएगी। अदर मेटल है आपकी गैलियम, ये इसका भी जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो बहुत कम होता है। इस मेटल को जैसे ही हम अपने हाथ पे या पाम पे रखेंगे, हथेली पे रखेंगे, तो ये हमारी जो बॉडी की हीट है उसके थ्रू ही ये मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। जैसे आइस क्यूब को जब हम अपने हथेली पे रखते हैं तो वो रूम टेम्परेचर पर ही क्या होता है, मेल्ट होना स्टार्ट हो जाता है। सेम वैसे ही गैलियम भी हमारे जो हथेली का टेम्परेचर होता है या हैंड का टेम्परेचर है, बॉडी टेम्परेचर की हेल्प से ही मेल्ट होना स्टार्ट हो जाती है। कुछ एक्सेप्शन है metals के, तो ये किसी भी एग्जाम में आपको कंपटीशन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हमारे बॉडी टेम्परेचर से या we can put a metal on our palm, तो कौन सी ऐसी मेटल है जो मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो हमें ध्यान रखना है गैलियम मेटल है। दूसरी प्रॉपर्टी होती है इसकी हाई डेंसिटी होती है, that means ये हैवी सब्सटेंस होते हैं। एग्जाम्पल, जो डेंसिटी ऑफ आयरन की 7.8 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, विच इज़ क्वाइट हाई, बहुत ज़्यादा है ये। There are however some exception, जैसे सोडियम पोटेशियम metals हैं, ये सॉफ्ट मेटल है तो ये जितनी ज़्यादा हार्ड मेटल होगी उसकी डेंसिटी उतनी ज़्यादा, और जो सॉफ्ट होगी उसकी डेंसिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो जो metals होती है generally they are high densities, but sodium और पोटेशियम की जो डेंसिटी है वो कैसी होती है, लो होती है। Metals are sonorous, that means ये साउंड का प्रोडक्शन करती हैं। जो metals हैं वो ringing a sound when we strike them. जब आपने कोई भी दो metals के बर्तन हैं उनको आपस में टकराएंगे तो वो साउंड का प्रोडक्शन करेगी या साउंड को प्रोड्यूस करेगी। इसी प्रॉपर्टी को कहा जाता है सोनोरस प्रॉपर्टी। इसी की वजह से हमारे स्कूल में जो बेल होती हैं उसको बनाया जाता है, plate type of musical instrument बनाए जाते हैं। जैसे आपको दिखाई दे रहा होगा मंजीरा, जिनको जो इस टाइप के होते हैं भजन कीर्तन में उनको काम में यूज़ किया जाता है। आपस में जब इनको टकराएंगे, या अदर टाइप के भी जो प्रोडक्ट बनाए जा रहे हैं जिनसे साउंड का प्रोडक्शन हो रहा है, जब वो आपस में स्ट्राइक कर रहे हैं, जो भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होते हैं जैसे वायलिन, गिटार, सितार, इस टाइप के इंस्ट्रूमेंट भी मेटल से बनाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है Metals usually have a silver और ग्रे इन कलर। तो जनरली जो कॉमन कलर है metals का वो सिल्वर और ग्रे कलर होता है, सिर्फ कॉपर और गोल्ड को छोड़कर इनके कलर अलग होते हैं। कॉपर कैसा होता है? रेडिश ब्राउन कलर का होता है, जबकि जो गोल्ड है वो येलो कलर का होता है और उसमें शाइनी प्रॉपर्टी होती है। बाकी अदर जनरली जितनी भी metals होती हैं, जैसे हम खाना बनाने के लिए यूज़ कर रहे हैं, electric fans, sewing machines, car, bus, truck, train, ship, aeroplanes, ये जितनी भी metals हैं या मिक्सचर्स यूज़ कर रहे हैं हम metals का, तो मिक्सचर्स को कहा जाता है एलॉयज। तो ये जनरली इनका कलर्स कैसा होता है, या तो सिल्वर कलर में मिलेगी आपको, ग्रे इन कलर में मिलेगी। तो ये सभी हो गई हैं हमारी metals की प्रॉपर्टी। अब हम देख लेते हैं non metals, यानी जो चीज़ें metals नहीं हैं या जिनमें opposite characteristic of matters present, metal present होंगे, उन्हें हम कहेंगे नॉन मेटल। मेटल की डेफिनेशन हमने क्या देखी थी? They can lose और donate their electron and get positive charge. तो इसकी अपोजिट डेफिनेशन हो जाएगी आपकी non metals की। So they can accept electron या they can get electron and get कैसा चार्ज आ जाएगा, उस पर पॉजिटिव चार्ज आ रहा था तो इस पर आ जाएगा आपका नेगेटिव चार्ज। तो ये क्या करती हैं, एक्सेप्ट करती है इलेक्ट्रॉन की या एक्सेप्टर ऑफ इलेक्ट्रॉन होती हैं और इनके ऊपर नेगेटिव चार्ज आता है। जब हम किसी से कुछ मनी उधार ले रहे हैं या हम बोरो कर रहे हैं तो हमारे ऊपर कैसा चार्ज आ जाएगा, हमने उससे ऋण लिया है या उधार लिया है तो नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। ये इसकी हमें डेफिनेशन लिखनी है। प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं हम क्या होती हैं। जो metals होती हैं वो कैसी थी, मेलियाबल थी। तो non metals क्या हो जाएंगी, neither malleable nor ductile, opposite character and does not conduct electricity. Metal सारी कंडक्ट कर रही थी बट non metals क्या करती हैं, बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, या कह सकते हैं डज नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। जैसे metals में कुछ एक्सेप्शन थे, सेम वैसे ही आपको non metals में भी कुछ एक्सेप्शन देखने को मिलेंगे। तो देख लेते हैं हम non metals जनरली क्या क्या हो जाएंगी, carbon, sulphur, phosphorus, hydrogen, oxygen, nitrogen, fluorine, chlorine, bromine, iodine, helium, neon, argon, krypton and xenon. Diamond and graphite ये हम अभी पढ़ चुके हैं कि both are allotrope of carbon. तो कार्बन यदि आपका नॉन मेटल है तो जो allotrope of carbon है वो भी क्या हो जाएंगे आपके non metals. So they are allotropic form of carbon and all the non metals are solid gas except bromine which is a liquid non metal at room temperature. हमने क्या देखा था, मरकरी एक एक्सेप्शन था जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड के फॉर्म में मिल रहा था, बाकी अदर metals क्या थी, सारी की सारी आपको सॉलिड फॉर्म में मिल रही थी। यहाँ पर क्या होगा कि non metals आपको तीनों फॉर्म में मिलेंगी, सॉलिड भी मिलेंगी, गैस भी मिलेंगी, और सिर्फ एक नॉन मेटल है। बिल्कुल हमें इस नाम को रट लेना है माइंड में कि कौन सी नॉन मेटल है जो रूम टेम्परेचर पर आपको लिक्विड स्टेट में मिलती है, तो ओनली ब्रोमीन, ओनली ब्रोमीन है जो आपको रूम टेम्परेचर पर लिक्विड स्टेट में मिलेगी। ये आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है non metals का।
ये एक नॉन मेटल है। ये कार्बन देख लिया आपने, सॉलिड फॉर्म में मिल रहा है, सभी ने देखा होगा। सल्फर, ब्रोमीन हो गया और ये क्लोरीन वाटर, क्लोरीन गैस हो जाएगी आपकी, जिसको हमने एक जार में फिल किया है, क्लोरीन गैस। प्रॉपर्टीज़ क्या क्या होती हैं, तो पहले हम फिजिकल प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। non metals सारी अपोजिट प्रॉपर्टीज़ हो जाएंगी। metals मेलिएबल थी तो ये non malleable in nature. Non malleable को क्या कह सकते हैं हम, ब्रिटल इन नेचर, यानी कि जब भी आप इनको विद द हैमर या इन पर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करेंगे तो ये क्या होंगी, शीट में कन्वर्ट होने के बजाय बीच में से ब्रेक हो जाएंगी। ये पतली शीट में कन्वर्ट नहीं होंगी, छोटे छोटे टुकड़ों में ये टूट जाएंगी। जैसे कि सल्फर, फॉस्फोरस, ये सभी नॉन मेटल हैं और ये ब्रिटल इन नेचर है। इनको आप पीटेंगे तो ये क्या होगी, थिन शीट में कन्वर्ट नहीं होंगी, छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएंगी। तो इनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हो जाएगा कि they are brittleness in nature या ब्रिटल इन नेचर, मेलिएबल नहीं होती हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है non metals are non ductile. Metals are ductile but non metals are non ductile. हमने क्या करा था, स्ट्रेच करा था metals को और थिन वायर में कन्वर्ट करा था, बट जो non metals हैं आपकी वो क्या होगी, जब उनको स्ट्रेच किया जाएगा तो वो वायर में कन्वर्ट नहीं होंगी। They are easily snapped on stretching. For example sulphur and phosphorus are non metal and they are not ductile. ये डक्टाइल नहीं होती है, जब इनको स्ट्रेच किया जाता है जैसे सल्फर, फॉस्फोरस, तो ये ब्रेक हो जाएंगी छोटे छोटे पार्ट्स में और वायर में कन्वर्ट नहीं होगी, इसलिए इनके वायर्स नहीं बनवाए जाते हैं। तो पूरे इस डिस्कशन से क्या कंक्लूजन निकलेगा कि जो non metals है ना तो वो मेलिएबल है ना ही वो डक्टाइल है। उनमें क्या प्रॉपर्टी होती है, ब्रिटल प्रॉपर्टी उनके अंदर होती है। Non metals are bad conductor of heat and electricity. Metal सारे गुड कंडक्टर थी, सेम वैसे ही या इसका अपोजिट फॉर्म हो जाएगा। non metals क्या है, बैड कंडक्टर, हीट और इलेक्ट्रिसिटी दोनों की ही बैड कंडक्टर है। दैट मीन्स जो non metals है वो अलाउ नहीं करती हीट को और इलेक्ट्रिसिटी को कि वो अपने में से पास हो जाए। जैसे सल्फर और फॉस्फोरस, हम बार बार जब भी हमें कोई और एग्जाम्पल याद नहीं आए तो हम non metals में इनका एग्जाम्पल डाल सकते हैं। तो ये कंडक्ट नहीं करती इलेक्ट्रिसिटी को। बट कुछ non metals हैं, जैसे कि metals के अंदर भी कुछ एक्सेप्शन थे, वैसे ही non metals में भी कुछ एक्सेप्शन होते हैं। पर देख लेते हैं हम, क्योंकि ये बैड कंडक्टर है इसलिए इनका क्या बनाया जा रहा है, इंसुलेटर बनाए जा रहे हैं। सो, कुछ एक्सेप्शन है अब, जैसे कि कार्बन हो गया। कार्बन में क्या है, दो एलोट्रॉप हमने देखे हैं, डायमंड और ग्रेफाइट। तो जो डायमंड होता है वो भी एक नॉन मेटल है। तो ये दोनों ध्यान रखने, diamond is a good conductor of heat, diamond is a good conductor of heat and graphite. Graphite कहाँ यूज़ होता है, हम जो पेंसिल लिखने के लिए यूज़ करते हैं उसकी निब बनाने में ग्रेफाइट का यूज़ किया जाता है, उसकी लीड बनाने में। तो graphite good conductor of electricity, heat का नहीं, ग्रेफाइट इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है और डायमंड हीट को कंडक्ट कर सकता है। ये इसके एक्सेप्शंस हो जाएंगे।
तो जो गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी, जैसे ग्रेफाइट को यूज़ किया जाता है बिकॉज ये इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है, तो ड्राई सेल्स में इसको लीड बनाने के लिए या इलेक्ट्रोड बनाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है, जैसा कि स्क्रीन पर आपको इस पिक्चर में दिखाई दे रहा होगा। ये आप कभी भी आपके घर में जो यूजलेस सेल हो जाए इसको ओपन करके आप देख सकते हैं, आपको इस टाइप की लीड या रॉड मिल जाएगी एकदम मिडिल में ग्रेफाइट की। Non metals are non lustrous, lustrous means shiny property, या उनका जो अपीयरेंस होता है metals का वो शाइनी होता है, बट जो non metals होती है उनमें कोई भी चमक वाली प्रॉपर्टी प्रेजेंट नहीं होती है या शाइनी सरफेस नहीं होती। उनका जो अपीयरेंस होता है वो डल होता है। जैसे सल्फर और फॉस्फोरस ये कैसे दिखाई देंगे, लस्चर नहीं यानी डल अपीयरेंस होगा, शाइनी प्रॉपर्टी इनकी नहीं है। कुछ एक्सेप्शन हो जाएंगे जैसे कि आयोडीन, जो आयोडीन भी क्या है एक नॉन मेटल है, बट इसमें शाइनी अपीयरेंस या लस्चर की प्रॉपर्टी होती है। इसकी जो सरफेस होती है मेटल के जैसी ही वो शाइनी होती है। Non metals are generally soft. Metals कैसी होती है, हार्ड होती है, but non metals are generally soft. कुछ एक्सेप्शन है इसमें भी, जैसे डायमंड, डायमंड क्या है, हार्डेस्ट सब्सटेंस है, ये बहुत हार्ड होता है और ये नॉन मेटल्स है तो ये एक एक्सेप्शन हो जाए इसका। बाकी जो अदर metals हैं वो सॉफ्ट होती है। जैसे डायमंड क्या था, allotrope of carbon था, सेम वैसे ग्रेफाइट भी allotrope of carbon है, बट जो ग्रेफाइट होता है वो सॉफ्ट होता है। सल्फर, फॉस्फोरस ये सभी non metals है और ये कैसी होती हैं, सॉफ्ट होती है और इनको चाकू की हेल्प से आप इजीली कट कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी हो जाएगी non metals are not strong, यानी कि ये हार्ड नहीं होती हैं, स्ट्रॉन्ग नहीं होती हैं, and they have low tensile, जबकि metals में क्या था, हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ थी। तो जब भी आप नॉन मेटल को यूज़ कर रहे हैं कि ये किसी भी वेट को विदाउट ब्रेकिंग होल्ड कर पाए, तो ऐसा नहीं होगा। Graphite is a non metal which is not strong. जब भी आप इसके ऊपर कोई हाई अमाउंट में वेट को रखेंगे तो वो क्या होंगी, ब्रेक हो जाएंगी, है ना, ब्रेक हो जाएंगी। Weight is placed on a graphite sheet, it will be break easily. आप इस एग्जाम्पल को करके देख सकते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है आपकी non metals में भी सॉलिड, लिक्विड और गैस एट रूम टेम्परेचर। तो आप तीनों स्टेट में प्रेजेंट होंगी आपकी, सॉलिड, लिक्विड और गैस में। कार्बन, सल्फर, फॉस्फोरस ये सभी आपको सॉलिड में मिलेगी और only one non metal bromine आपको लिक्विड स्टेट में मिलेगी रूम टेम्परेचर पे। Other non metals hydrogen, oxygen, nitrogen ये सभी आपको गैस फॉर्म में मिलेगी। Non metals have comparatively low melting and boiling point because non metals कैसी हैं, soft in nature, that's why इनके जो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट हैं वो भी कैसे हैं, लो हैं। बट एक्सेप्शन है graphite which is a non metal, but इसका मेल्टिंग पॉइंट कैसा है, हाई है। सेम वैसे ही डायमंड का भी मेल्टिंग पॉइंट बहुत, डायमंड का भी मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है। Sulphur non metal, non metal है, लो मेल्टिंग पॉइंट है one one nine degree Celsius and graphite, graphite का बहुत ज़्यादा है three thousand seven hundred degree Celsius. तो जो मेजोरिटी है non metals की उनका generally melting and boiling point both are low. कुछ ही एक्सेप्शन है इसके जिसमें हाई मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट होता है।
नेक्स्ट है इसका non metals है लो डेंसिटी। इनकी डेंसिटी भी कैसी होती है, लो होती है, बिकॉज ये लाइट सब्सटेंस होते हैं, इसलिए इनकी डेंसिटी भी बहुत लो होती है। सल्फर, सल्फर की डेंसिटी होती है 2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, बहुत कम डेंसिटी होती है। One non metals iodine has however high density. कुछ एक्सेप्शंस सभी के हैं, जैसे कि आयोडीन की डेंसिटी आपकी ज़्यादा है। Non metals are non sonorous in nature, यानी कि ये साउंड का प्रोडक्शन नहीं करती हैं। Non metals है मेनी डिफरेंट कलर, जैसे कि हमने metals में देखा जनरली दो कलर थे, सिल्वर एंड आपका नेक्स्ट कलर था ग्रे कलर आपको दिखाई दे रहा था, और बस कुछ एक्सेप्शन थे इसके कॉपर और गोल्ड। बट यहाँ पर क्या हो रहा है कि इनके अलग अलग कलर होंगे, जैसे sulphur yellow, phosphorus white and red, graphite black colour में, क्लोरीन गैस आपको yellowish green, bromine red brown, hydrogen and oxygen colourless. तो इनके अलग अलग कलर होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि जैसे हमारे लिए मेटल यूज़फुल है, सेम वैसे ही नॉन मेटल भी हमारे लिए बहुत यूज़फुल है, बट ये बहुत कम अमाउंट में प्रेजेंट है, फिर भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी डेली लाइफ में, और इनके बिना हमारी लाइफ पॉसिबल नहीं है। देखिए carbon is a non metal, और ये क्या ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल से हमारे लिए, तो ये हमारी लाइफ का एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी लाइफ में। तो ये सभी प्लांट्स में, एनिमल्स में, ह्यूमन बींग्स में, सभी में प्रेजेंट होता है। ये कंपैरिजन बिटवीन देख लेते हैं हम, हमें ईजिली समझ में आ चुका होगा क्योंकि हमने एक एक पॉइंट को बहुत डिटेल में स्टडी कर ली है। कंपैरिजन देख लेते हैं। Metals are malleable and ductiles, तो आप इनको अलग टाइप से भी लिख सकते हैं कि यहाँ पर आप की पॉइंट लिख दें कि मेलिएबल एंड डक्टिलिटी, तो आपको एग्जाम में क्या होगा, कम लिखना पड़ेगा, बार बार इन पॉइंट को रिपीट नहीं करना पड़ेगा। यहाँ present in metal, not present in non metal, क्योंकि एग्जाम में हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता। Metals are good conductor and heat and electricity, तो यहाँ पर लिख देंगे आप कंडक्टर्स, तो गुड, यहाँ पर क्या आ जाएगा हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी में गुड लिख देंगे डायरेक्ट, या heat and good conductor of heat and electricity. यहाँ पर क्या आ जाएगा bad conductors. Metals are lustre, तो यहाँ पर लिख देंगे लस्टर्स, तो प्रेजेंट इन metals या कैन बी पॉलिश्ड। यहाँ पर डल अपीयरेंस नॉट प्रेजेंट। यहाँ पर solid at room temperature exception लिख दिया आपने। यहाँ पर आ जाएगा स्टेट के फॉर्म में, इसका इसके लिए पॉइंट आ जाएगा आपका स्टेट, तो solid at room temperature exception लिख दीजिएगा। Solid liquid and gas. Metals are strong and tough, they have high tensile strength, और इसमें आ जाएगा non metals are not strong and low tensile strength. Metals are sonorous, they are making ringing sound, और ये नॉन सोनोरस। बाकी प्रॉपर्टीज भी आप इसमें लिख सकते हैं।
देखिए आपको एक क्वेश्चन दिया है हमारे इसमें बुक में, देख लेते हैं उसको क्या है आपकी बुक में जो क्वेश्चन दिया हुआ है। State two reasons for believing that copper is a metal and sulphur is a non metal. आपको रीज़न देना है कि आपने क्यों कॉपर को मेटल कहा है और सल्फर को नॉन मेटल। तो दो कोई से भी आप पॉइंट बता सकते हैं कि कॉपर क्या है, मेलिएबल एंड डक्टाइल है, और इसको जब भी आप हैमर या हथौड़े की हेल्प से पीटेंगे, बीट करेंगे तो थिन शीट में कन्वर्ट हो जाएगा, वायर इसके बनाए जा सकते हैं और ये गुड कंडक्टर है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। वेयर जो सल्फर है आपका वो नॉन मेलिएबल है, नॉन डक्टाइल है, ब्रिटल है और इसको हैमर की हेल्प से जब भी बीट किया जाएगा तो छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा या ब्रेक हो जाएगा। सल्फर बैड कंडक्टर है हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। दो चीज़ें तो हमने देख ली कि metals और non metals. अब जो चीज़ या जो सब्सटेंस ना तो मेटल है और ना ही नॉन मेटल है उसे हम कंसिडर करेंगे मेटलॉइड के फॉर्म में। तो देखिए कुछ एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जिनमें some properties of metals and some properties of non metal दोनों की प्रॉपर्टीज है, तो अब हम उसे किस फॉर्म में कंसिडर करें? जैसे कि metals के जैसे वो दिखाई देंगे बट वो नेचर में कैसे हैं, ब्रिटल है non metals की तरह। They are neither conductor of electricity like metals और nor insulators like non metals. ना तो इंसुलेटर की तरह आप यूज़ कर सकते हैं और ना ही वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर रहे हैं, because they are semi conductors. तो इन्हें हम कहेंगे metalloids. तो the element which show some properties of metals and some properties of non metals are called metalloids. इनकी जो प्रॉपर्टी होगी ये इंटरमीडिएट होंगे metals के और non metals के। तो कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं हमको, जैसे बोरॉन, सिलिकॉन एंड जर्मेनियम, ये हो गए आपके metalloids और ये सेमीकंडक्टर की तरह ही यूज़ किए जाते हैं। बोरॉन हो गया, silicon and germ germanium. I hope आपको ये सारे पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो चुके होंगे। यदि आपको अभी भी कुछ किसी भी पॉइंट में कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, तो आपके सभी डाउट्स आने वाले वीडियो में क्लियर कर दिए जाएंगे। आगे के टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। और यदि आपको ये video lecture अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।